दोस्तो हाजरें एक होर वीडियो रिपोर्ट लेके चैनल रितेश लखी अन्प्लाग्ड उत्ते आज दी इस रिपोर्ट विच मैं गाल करांगा पंजाब दे खुड़े लैंड बठाते गए डीजेपी वीके पावरा के वें बैकफायर मार रहे ने एक काउंटर ओफेंसिव उनने खोलता थे पगवांतमान सरकार दे समने सवाल रखे ने तकरीबन वी तो वद अजे हे नुकते अजे हे पॉइंट्स थे कुछ दस्तावेजा दी मंग उना मलू किती गई है एक मामला हुने एक वद दे हुए विवाद दी शकल ले सकता है क्योंकि वीके पावरा ओ क्वालिफाइड डीजीपी ने जिनानों सुप्रीम कोड दिया हिदायता यूपी असी दे पैनल ते एक सही प्रक्रिया अपनाओ दे हुए पंजाब दा डीजीपी लाया गया सी ओके दी नजाकत नों वेखते हुए तकरीबन दो महीने ओ छुट्टी थे रहे लिकिन 4 सितंबर नों छुट्टी तो वापस परतन तो दो दिन पहला पगवंत मान सरकार नों डार ए पैगया कि वीके पावरा आके अपनी कुरसी ते वापस पैजानगे कोई भी लॉजिकल ते कानूनी अधार नहीं है पगवंत मान कोल ते वीके पावरा नों दो सितंबर दे आसपास सरकार ने देता हुन वीके पावरा ने ओस कारण दसो नोटिस शो काउस नोटिस दा जवाब देता है ते ओस जवाब दे विच उना ने उल्टा सरकार तो ही सवाल पूछ लेने तिन वड़ियां वारदातना संझ जिना नूं आधार बनाया गया सी जिना नूं इक वजा दस्या गया सी पंजाब दे law and order नूं सुचज जे टांग देनाल ना हैंडल कारपांड दा वी के पावरा वल्लो बतोर DGP ते वी के पावराने हुन इना तिनना वारदातना ते कटनावा दे पक्खों ही सवाल किते ने वी दे आसपास डॉक्योमेंट मंगे ने इना विच सब तो महतफूरण कटना ते वारदात सी सिद्धू मुसे आला दा कतलकाण उनती मैई दा ओ कतलकान इस तो पहला नौ मैई नू इंटेलिजन्स हेड़कॉर्टर दे रॉकेट लॉंचर आरपीजी दा हमला होंदा है ते काली माता मंदर पटैला दे विखे जो एक टकरा होया जिसनों पुलिस दा फेलेर मन्या गया थे सरकारी निर्देशाओं नू कारण मन्या गया थे विकेपवरा तो सवाल जवाब किते गए लेकिन विकेपवरा ने इतिनना मामलिया दे विच सरकार तो कुछ दस्ताभेज मंगे ने सरकार तो कुछ रिकॉर्ड मंगया है ते रिकॉर्ड मंगन दा कोई सदारन कारण नहीं है विकेपवरा इसले पूरी तरीक के देना लें पावर्ड ने अधिकरित ने कि ओ खुद नू डीजीपी दे और दे तो खटाये जान दे सरकार दे पगवांतमान सरकार ते फैसले न हेट ने दालता दे बिजबी चुनाओते जिती जा सकती है ते सुप्रीम कोट दा कानून बहुती क्लियर है विकेपवरा नों बिना किसी मजबूत ठोस अधार दे मिसकॉंडक्ट या फिर कुछ अजेहे चार्जिस जेड़े ओना दे खिलाफ समय सिर लाए गए ते होए उना दाओ अधार बनाए बगैर उना दे ओदे तो हटाया ही नहीं सी जा सकता हलांकि ए पूरी दी पूरी स्थित्थी क्यों पैदा होई एस उत्ते भी एक सवाल खड़ा हुंदा है क्योंकि वीकेपवरा जेहे अफसर ने बहुती शांत सो बाद अफसर बनने गए ने ओ कोई तेगड़न लगान वाले उना अफसरा वांग नहीं जो की मीडिया दे बिच खबरा प्लांट कार करके मीडिया दा इस्तेमाल करके होर लोमड चालना या लोमड जिनिया तरकीबा चालके डीजीपी दे ओदे नू हासल कारना ते उस ते बने रहना चान देने पंजा कि वीके पावराई काजे है अफसर नहीं जो की अपनी कुरसी ते डीजीपी दे ओदे देना चिपके रहना चान दे सी एही कारण सी की दो महिने दी चुटी मौके दी नजाकत नू समझ दे होए उना ने खुदी अपलाई करती चले गए लगा कि हला ठीक होए ने ते वो व अपसान दा समा होया अपने अद्धन दा समा होया तब पगवँनतमान सरकार ने हुन साथके जाईए इना धे होना सला कारा थे जन्हान ने इना नू एड़ी पुठी सला दिती कि इक शोकौश नोटीजी डीजी पीनो उस ओना बाढर दाता होना कट्नाम ली जारी कारता ग तो कि ना ता पगवानतमान दी सरकार ते ना ही ओना दा पूरा दा पूरा निजाम सीरियस है, इमानदार है सिद्धू मुसे आला दे हत्या कांड दी सही जाच करान दे पकूँ, मैं उस पुलस जाच दी गाल नी का रहा है जिस तहत की गैंगस्टान उते शूटरान दी तरप ता सी, हाई कोट दे सिटिंग जज तो एक इनकवारी कराने सी, पगवानतमान उस दे उते बाद विच बिल्कुली मुकर गए, ठीक है हाई कोट ने जज नहीं दिते लेकिन इनकवारी था होई नी, जे नियाएक इनकवारी कोई होई नी, क्योंकि उस इनकवारी दे विच बहुत चीजां, बहुत से आसपेक्ट्स, बहुत से नुकात जड़े हैगने, उन्हानू टाच कीता जाना सी, उन्हान दी प्रताल होनी सी। सिद्धु मुसे आला दी सुरुख्या देनाल जड़ा खिलवाड होया उस दी हत्या हत्या कांड तो पहला जो कुछ होया उस दी डाउन ग्रेड किती की सेक्यूरिटी सबाद 400 होर VVIP देनाल जड़ी कटाई गई सुरुख्या उस दी सी उस दे ले जिम्मवारी किस दी तह कित जानी सी इस उत्ते था कदे भी सरकार ने ना ता कोई जवाब देता बलकौर सिंग होना वलनों डिमांड करन ते कई मंचा दे होते हो आवाजां उठन तो बाद भी सरकार इस उत्ते चुपपी तारण करे बैठी है क्योंकि इकले वी के पावरानू जो की पंजाब दे डी जी दी कोई भी से नहीं होंदी सो मांसा दा एससपी या फिर किसी भी होर जिले दा एससपी पंजाब दा मुख मंत्री डिसाइड करके लांदा है ना कि पंजाब दा डी जीपी सो जे सिद्धू मुसे अला दे कतल केस तो पहला उस दी सुरुख्या नों कटाता गया सी जिस तो मादवी पार्टी दे उना ओदेदारां दी उना सोशल मीडिया दे लोकां दी आज उना विचो कई लोग मीडिया डिरेक्टर बनके बैठे ने इना लोकां ने जदो ए जानकारियां साजियां कीतियां इना नू केड़ा अफसरा ने जानकारियां दीतियां पंजाब पोलस दे केड़े अधिकारियां, केड़े मैक में दे करमचारी संजीना दे जरिये एस सूचियां, VVIP दी सेक्यरोटी देना जुड़ी हुई बहुती sensitive details मीडिया तक पहुंचियां, एस उत्य आज तक ना था सरकार ने कोई investigation कराई ना कोई जानकारी कराई, जड़ी कमीशन दी गालबात पहला उठी भी सी, जो कि पगवानतमान सरकार ने खुद अना उसकी तीवी sitting commission, एक sitting high court judge दी अगवाई head commission बनावांगे, ना तो कदे commission बनेया, high court ने sitting जाजन दीता, ते मुख मंतरी पगवानतमान गोल करगे उस नयाइक आयोग दी गालबात नूँ, जड़ों तुसी कोई inquiry ही नहीं कराई, को investigation ही उस पदर दी एक वड़ी व्यापक investigation दी गाल कारदा पहन नहीं होई, तो फिर कले डीजीपी वीके पावरा नो इना तिन वारदाता या सिद्धू मुसे, अलादी साब तो बड़ी जड़ी वारदात सी, उस दा जिम्मेवार के में ठहराये जा सकता, एक बड़ा बड़ा सवाल है, तो DJP वीके पावरा तो इलावा 5 होर सीनियर ओदेदार सन, सीनियर अधिकारी सन, जिना तो सवाल जवाब होने चाहिए सन, जे कारण दस्वों नोटिस वीके पावरा नो दिता गया है तकी अजे है कारण दस्वों नोटिस होर ओदेधारा नो दिते गए ने ते साब तो पहला कारण दस्वों नोटिस था पगवानतमान पंजाब दे मुखमंत्री नो पेजा जाना चाहिए दा है पगवांतमान ने कारण दसो नोटिस दा जवाब देन कि केड़ी ओना दी पार्टी दे ओदे दार है गेने जो कि आज बाद दे बिचोना ने ओना नूँ ओफिस बिरर बनाया ओदे नवाजे है गेने मीडा डिरेक्टर बनाया एक पतरकार नूँ इस तो इलावा होर बहुत स लोग है गेने जो कि आना दी पार्टी देना जोड़े हो इसन जिना ने एस तरीके दी सेकुरिटी जानकारी नूँ लीक करके सिद्धू मुशे आला समेत सवा चौर सा लोग का दी सुरख्या देना लेड़ा बड़ा खिलवाड किता ओवखरी का लेकि नुकसान सिर्फ पगवांतमान खुद एसली जवाब दे नहीं ते सब तो पहला कारण दस्वों नोटिस उना नूनी जारी होना चाहिता सिगा जे कोई न्याइक आयोग बनेया होंदा ता फेर वो इस चीज़ी कोकता जगार दाल लेकिन ओ ता नौबत ही नहीं आन दिती गई ते ऐन लगया पगवांतमान दे कसीदे पड़ता है ते पगवांतमान दे उना दी सरकार दी ही वावाई करन तो इलावा ओस मीडिया नूँ हूर कोई काम नहीं है आज तक मैं उना मीडिया चैनला जो कि स्वेर शाम लॉरेंस बिशनोई दी अदालती फेरिया नू दखा दखा के अपने पगवांतमान दे अपने सी चीफ मिनिस्टर ओफिस दे विची उना दे स्पेशल प्रिंसिपल सेकरेटरी खुद गौरव यादव एडिजीप पंदर दे कारी सन जो कि आज डीजीप बन चुके ने ओफिस एटिंग डीजीप पंजाब दे ने सो मुख मंतरी ओना दे चीफ मिनिस्टर ओफिस दे विच एक स्पेशल प्रिंसिपल सेकरेटरी जो कि एडीजीप रहेंग दा अफसर सी पंजाब दी लॉइन ओडर विवस्था नो एक ग्रह मंतरी थे CMO दे विच बैठा एक एडीजीप हैंडल जो नहीं कर रहा सी इंटेलिजेंस ते एडीजीप सेक्यूरिटी ते एक छठा दिकारी है जो कि SSP मानसा है गेने सो एक छे ऐसे लोग है गेने इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर पगवानतमान टॉप डाउनवर्ड जी आपा चलिए SSP मानसा तक इना दी सब दी जिम्मेवारी वी तै होनी चा जाफते पले मानसी ही मनना गा कि ओ चुप चाप जाके पंजाब पुलस कॉर्पोरेशन जा जड़ा ओदा और नो दिता गया डीजीपी दा ओस उते जाके बैगे जोकी इन कॉंसीक्वेंचली खुड़े लैंड पोस्टिंग मननी जान दी है अदर्वाइस कोई हो रधिकार जाके प्लाटफॉम बानदा सी सिद्धे जाके रिलीफ लेंदा थे पंजाब दे बिच बताव डीजीपी बनके आउनदा फिर अदालता दे बिच सरकारा केस लड़ी जान दिया थे एस थाबतकार दिया रहन दिया कि वीके पावरा एक बहुते नलायक डीजीपी सान थे उ खांत नूँ भी बयान कारता है जो कि साड़े पंजाब दे सिस्टम दा रहा है पंजाब सरकार ते मुख मंत्री ता जो भी तालोग पुलिस अड्मिस्ट्रेशन दे नाल रहा है उस दे बिच बहुत वड़े वड़े विवाद पहला भी वेख दो मिलेने एक बहुती आनीस रिलेशनशिप जी रही है ते पंजाब दे डीजीपी दे और दे वते बैठनली सीनियर आईपेस अफसरा ने एक दूसरे दी जड़ा खोदन दे विचे कदे भी कोई कसर नहीं छड़ी है ए इतिहास जापा पढ़के वेख लिए मेरिया करे रिपोर्ट है तो उसी चाके ब चुने गई सांथे जे उना नुँ उना दे ओधे दे डखना नहीं सी पंजाब सरकार ने की उना नुआ का graceful ते respectful तरीके दे नाल किसी होर थांत एककॉमोडेट नहीं सी किता जा सकते है बड़ा-बड़ा सवाल है क्यूंकि सरकार ती बड़ी-बड़ी miss handling के स्विछना जरा पहले थे पहले, पहले अफैंमा थे आप संग्तव कोई पीद तता है, तो पावकिल मेंगर्स और वो. अपा पंजाब दे बीच वेख्या है कि दोज़दार स्ताना एथे जड़ा मैं जिकर थोड़े सामने कीता है कि की वीके पावरानू किसी होर ग्रेसफुल या रिस्पेक्टफुल तरीके देनाल अकॉमोडेट नहीं सी कीता जा सकता अपस दा जड़ा काटो कलेश बहुत जादा सिखर ते पहुंच चुका होंदा है एक और दा क्रेट किता जानता है चीफ मिनिस्टर ऑफिस दे विच्छी जिसनों की प्रिंसिपल सेकरेटरी सीमो किया जानता है तेके ADGP पंदर दे दिकारी नो उथे तैनार किता जानता है ज एक फिल गुड फैक्टर जूदा रखन लई हरपी सिद्दू लई एक अलागा ओदे ही जड़ा ही सीमो दे विच क्रेट करता गया जुकि आज तक बरकरार सी ते गौरव यादव ओ स्पेशल प्रिंसिपल सेकरेटरी ते ओदे पहना बैठे सी तो जे इस तरीके देनाल वी इनाट्री दे विच छेमा उनादा नंबर है उनना तो उत्ते पहला ही IPS अफसरा दी बड़ी बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है पैनल दे विच उनादा ना जी पेज़या जान दा है पंजाब दे विच्छों ते UPSC उसनो प्रूव करके मोर करके वापस पेज़ दे ता उनानू क्लारिफिकेशन या उना तो सपश्टिकरन दुवान दा काम खुद चीफ मिनिस्टर पगवांतमान कार रहे सी मेरी मुराद उस कटना तो है जदो पंजाब दे मुख मंतरी पगवांतमान ने सक्त एतराज जाहर किता सी सिद्धू मुसे अला कतल तो बाद प्रेस क बराड ने जो गला बाता मैंनू कहिएं सी ओ सारी गला माता ने बिच और चीज़ना जोड़ दियां सी लेकिन अगले ही दिन WK पावरा नू दबा के उना दे उते सक्त एतराज करके मुख मंतरी ने बयान जारी कराया थे उस बयान दे विच एस चीज़ दा जिकर भी कराई गया कि मुख मंद्री दे आखे दे वीके पावरा जड़े हैं फे स्पश्टी करन दिता गया है पुरब दे पूरे दे पूरे ड्रामे नुकलोलना हो रही हैं से बेसिकली पंजाब सरकार दे जदो सवा चार सो लोक्यां दी सुरुख्या दी जड़िया लिस्टां सान उननों मीडिया दे विच उछाले जा रहा है सीगा पूरी दी पूरी जड़िया तमाश भी नी आम आदमी पाटी दी लीडर्शिप कर दी पैसी उस विच इंडल्ज कर दी पैसी सेंसिटिव खुफिया सीक्रेट ते क्लासिफाइड इंफोर्मेशन नों पब्लिक दे विच उड़ा उड़ा के इस्ते हारा दी शकल दी विच क्रेटिव दी शकल दी विच ओस ओना चीजां दे उत्ते आज तक कोई जवाब पगवानतमान सरकार ने नहीं देता है किसी दी जवाब दी ते नहीं किती है किसी नों कारण दसो नोटिस तक जारी नहीं किता गया है सारे दे सारे इस हमाम दे विच नंगे सी लेकिन अखीर दे विच जड़ा चिक्र सिटन दा समा आया यानि कि जदों एक डीजीपी दा ओदा बचान लेगी काफसर नों प्रोटेक्ट करन दी कहल बाता है ता पंजाब दे मुख मंत्री या पंजाब सरकार ने फैसला ए लिया कि डीजीपी वीके पावरा नों कारण दसो नोटिस से देता जाए ता कि वीके पावरान डर जांते कोई कानूनी कारवई ना करन ए सरकार नोट चंगी तना पता है कि अदालत मिची वीके पावरा गयनी कि सरकार दा फैसला उल्ड़ेआ सो उल्ड़ेआ हुन सवाल यह है कि मुख मंत्री ते सरकार दी मर्जी तो बगैर कोई भी डीजीपी पावे उसनू कानून ते पावे उसनू सुप्रीम कोड या यूपीएससी तजड़ा पैनल है ओ अधिकरित करदा होवे ओ और दे ते सही तरीके ना काम नहीं कर पाएगा एस चीनू समझन दी लोड है लेकिन एस तो भी ज़ादा समझते स्यानत दखान दी लोड ता पग मंतमान दी सरकार नू है हुन एथे सरकार दे विचे केड़ा थिंक टैंक बैठा है केड़े सीनियर फंक्शनरीज बैठे ने जो की सरकार नू सलामा दे सकते ने अजे हे नाजुक मौक्या दे उते टरबल शूटिंग दी लोड होंदी है तो उसी हर तेर नो सैटिसफाई करना होंदा है हर तेर दी ज़डी इज़त है उसदा ज़ड़ा मान सनमान मरदा है उसनू त्यान भी चराखना होंदा है ज़डी वीके पावरा दे बड़े दोशी सी था फिर उनत्ती मई तो बाद तो नू दो सितंबर तक इंतजार क्यों करना है शो कॉस नोटिस जारी करना है ये बहुत बड़ा एक सवाल है ते कई जड़े होर सवाला नू जनन दन दा है जिस दा शैद अंदाजा पा अग्मानतमान सरकार ने उड़ा नहीं सी लाया हुण जे वीके पावरा सरकार तो दस्तावेज मांगरे ने लोडीन दे सवाल पुछ रहे हैं तो सरकार दे कान हो चुके ने कि हुण वीके पावरा कुछ बड़ा करन दी त्यारी विच ने लेकिन सब तो मजबूत पहलू वीके पावरा दी पूरी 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 गालबा दा ए है कि सिद्धू मुसे आला दा जेड़ा कतल कांड होया जिस दे ले कि स्क्वेरली हुण ठीक रहा हुना दे सिरते पन्न दे मकसद दे नाल ही ये शो कॉस नोटिस नो जारी किता गया सी उस चपेट दे विच क्योंकि पूरी पूरी कारवाई कोई साधारन कारवाई नहीं सी उस तो पहला दे उस दोरान बहुत कुछ होया और सारी अंगल्ला मातना की सी उस दा जिड़ा खाका है कि वीके पावरा पबलिक डोमेन दे विच सांजा करे किसी स्टेश दे करन गे औ खुद पामे पबलिक दे विच ना आँ लेकिन अदालता दे विच जे उन्हों अपने डीजेपी ओदे नू बचान ली बरकरार रखन ली एक लड़ाई लड़नी पैंदी है तो मैं लोग दा अदालता दे विच चूहीं खुलासा होएगा जिसनो नाता नयाई कमिशन बठ खाके पगवंतमान ने करम दी लोड महसूस किती ते नहीं पंजाब दा मीडिया ते पंजाब दी सियासी पार्टिया उना सवाला नो चुकरीया ते पुछ रहीया ने सिद्धु मुस्याला दे कतल तो पहला, सिद्धु मुस्याला दे हत्या तो पहला, जिडिया कोताहियां हुई या लापसिस होए उसलिए दोशीते जिमवार किस नो ठहराया जाए कला एक डीजेपी की स्केपगोट बनेगा या फिर इस पूरे दे पूरे सिस्टम नो आड़े हत्थों लैंड दी लोड है जो कि मैंनू लाग दा कि वीके पावरा लैंड गे क्योंकि जिड़े सवाल जिस तरीके देना लोने सवाल पूछे ने उस तो बहुत सी चीजां तो परदा उठन दी पूरी दी पूरी संभावना है जे इना सवाला दे जवाब वीके पावरा उनू बगवांतमान सरकार नहीं भी देन दी तावी वीके पावरा अपने पक्खों बहुत सी अजेहियां चीजां दा खुलासा कर सक देने जे उनाने ओ खुलासा कीता इन दे लार्जर इंटरेस्ट आफ जस्टिस मैं चाहांगा कि वीके पावरा थोड़ा जा होर दाम दखाउन उस सारी दी सारी गलना बाता नू पब्लिक डोमेन दे वीच लेके आँन उसलिए डीजीपी दी अपनी पुमिका की सी चीफ मनिस्टर आफिस दा की रोल सी केड़े लोका ने केड़े अंदर ले अंसरा ने ए सूचियां जारी कितियां खत्रे दे बिच लोका दी सुरख्यान उपाया ए चीज मेरे लिए सब तो महत्तपूरण है ते जे एजिस पब्लिक डोमेन दे विच आँदी है पामे फिर अदालता दे रिकॉर्डना दे विच आवे डीजीपी ओदे दी खाना जंगी या डीजीपी ओदे उते बैठन दी कानूनी लडाई जे उतनी अदालता भी जाँदी है किस दे कहे दे गया सी इंटेलिजेंस इंपूट रिपोर्टां की सन इस दे पिच्छे की कोई राजनेतिक फैसले सी एजिनिया सूचियां इन्फरमेशन जड़ी लीख होई सबाचार सो लोग कान दी सुरुख्या कटी किस दे आखे दे कटी किमे कटी किस बेसिस दे कटी क्योंकि अदालता भी चुप कर गया हाई कोड दे बिच भी एक केस ही गा आस ता कित्री जारे सी कि शैद अदालत दे बिच इस चीजां दे बारे इस पश्टी करण मंगया जाए जोकि दालत ने कुछ हाथ तक मंगया भी क्योंकि उना दे समय दे उत्ते उना दे कारजकाल तोरा ने डीवर्डी कटना वापरी इस दी जिम्मेबारी था उना नो नो निस्चे तोरते बतावर डीजीपी लेडी पएगी लिगने इस दे नाले भी ज़िरूरी है कि कले डीजीपी पावरा दे उत्ते ही एठीकरा ना पनने जावे होर जेडे भी लोग इस पूरे पूरे कटना चकरते मेन किरदार ते करेक्टर ने गालोना तक भी आनी चाहिए सेखोना तक भी वाजना चाहिए कले ओही शो कॉस नोटेस जारी ना करन जो कि खुद भी इस पूरे पूरे कारवाई दे विच पागीदार संते जीना दी अपनी भी अनगेली उसे पद्दर दी है मैं पजाब दे मुख मंतरी तो लाके होर तमाम उना अफसनादी काल कारता पे है तो आज दी मेरी रिपोर्ट आतों तक किसी आस करांगा ठीक लगी होएगी बहुत बहुत आनवार इस रिपोर्ट नो बेखन ली एक और रिपोर्ट लाके छेती थोड़े सामने फिर हाजरी लाम आगा थैंक्यू